है है लो बच्चों तो जैसा कि आप वो नोटिस करते होंगे एक चीज कि आपको मैट्स के वीडियो डेली के डेली मिलते हैं डेली के डेली आपको मैट्स के दो या फिर तीन वीडियो मिल जाते हैं लेकिन फिजिक्स के वीडियो आपको बीच बीच में मिलते हैं देखें फि कुछी वीडियो में मै constitu 빼कल सज्बा बनते और फीजिस के लेक्षक बनते हैं पिसनल करको चुछ से lighter अप्लोड करते हैं और कुछ जादे रहती है तो चलिए भीना देर के हुए सिधा वीडियो को सुरू करते हैं देखिए जो आपको question मिलेंगे यह चुकि इसमें दो chapter है पहला rotational dynamics और दूसरा elasticity chapter दो नहीं है chapter एक ही है लेकिन topics दो अलग अलग है एक rotational dynamics and elasticity ठीक है तो पांच question आपको rotational dynamics से मिलेगा और पांच question आपको elasticity से मिलेगा तो देखिए सुरू के पांच question पहले देखते हैं पहला question क्या है the radius of gyration of an object depends on देखिए the radius of gyration radius of gyration होता क्या है जिसे यह कोई एक्सिस है कोई particle इसके लॉंग चारों तरफ इसके चारों तरफ गति कर रहा है ठीक है यह particle है कोई मास का यह कोई particle है तो भीगा जब यह गति कर रहा है इसके चारों तरफ तो इसके खुद के भार पर तो डिपेंड करेंगा नहीं radius of duration यह होता है radius of duration radius of duration यह होता है train direction depends किस पर कर रहा है access of rotation कि या कि इसका access of rotation है और यहाँ है अगर यहाँ होता तो फिर radius of duration बढ़ जाती यानि कि depende कर रहा है Xabout rotation यानि option number C आपका right answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे question की तरफ देखे जो दूसरा question है आपके सामनी question क्या है the correct relationship among rotational kinetic energy k moment of inertia i and angular momentum j मतलब आपको kinetic energy k में moment of inertia i में और angular momentum j में relation निकालना है वो भी angular momentum के लिए तो इन तीनों के भी हमको relation निकालना तो हम कुछ चालांखी करेंगे यहां पर रेलेसन निकालने में हमेशा चालांखी की जाती है अगर आप याद करके जैंगे तो डिएसन कभी नहीं कर पाएंगे और question को Agr square कि läuft कि हमको रिलेशन निकालना है के में कि Ai में आज में तो हम के और आइक को टच भी करेंगे हम सिधा सिधुन को चेंज करके जएलाने का प्रयास कर सकतेंगे एंगिलर मॉमेंटम है जये उन्हें स्क्राइट में सिधा कम प्र्यास करेंगे धेए के is equal to हो जाएगा हाफ आई ओमगा स्वाइर को हम क्या लिख सकते हैं भी स्क्वाइर अपान आज स्क्वाइर चूंकि भी स्क्वाइर होता है आर ओमेगा होता है भी अपान आर ठीक है तो हम क्या कर दिए ओमेगा की जगहां पर लिख दिए भी स्क्वाइर अपान आर के एंवी स्कॉर्स से मल्टिप्लाइ कर देते हैं तो यह यम भी आर का होल स्कॉयर बन जाए गा अब उपर की हैं तो नीचे भी करना पड़ेका अब क्या हो गया देखिएंग भी आर का होल स्कॉयर यानिकि ये का स्कॉयर अपान MR का 2 देखिए, M² R की पावर 4 है इसको हम लिख सकते है MR का 2 क्या हो जाएगा यह Half, IJ का 2 अपान, I का 2 चुकि MR Шथ case मर 2 क्या होता है I होता है MR amar is equal to क्या होता ह devotion I होता है I से एक I कैंसर हो जाएगा आई यानि क्या बचा K equal to जे स्क्वैर अपान टू आई एक टो जै स्क्वैर अपान टू आपसा नंबर भी आपका राइट आन्सर हो जाएगा चले कोईशन नंबर इंगी तरफ बढ़ते हैं क्वेश्टन नमबर तीन जो है वो नुमेरिकल है इस टॉपिक पर बेस्ट नुमेरिकल क्या है क्वेश्टन क्वेश्टन क्या है वाट विल्दा रेडियस आफ जाइरेशन फॉर ऑसॉलिड स्फियर एबाउट डायामीटर हुज रेडियस इस हाफ मीटर क्या बुल रहा है वाट विल्दा रेडियस आफ जाइरेशन फॉर स्वालिड स्फियर एबाउट डायामीटर हुज रेडियस इस हाफ मीटर देखे यह कोई स्फियर है अब इसका डायमीटर चाहिए हम ऐसा लें चाहिए कोई भी लेंगे बीज केंदर से जाता होगा तो क्या होगा दायमीटर ही लोगा हम दें के लांग हमको कहीर का उसके डायमीटर के सापेश गहोता है ostr 2y5mr2 यह होता है 2y5mr3 यह होता है और हम जो नौर्मल moment of inertia consider करते हैं वो क्या consider करते हैं mk2 हम मान लेते हैं कि यह mk2 moment of inertia किसी का होता है जहां पर k क्या होता है radius of gyration होता है तो हम इसका इसे comparison करा देते हैं तो होगा क्या इसको इसके बराबर कर देंगे यानि कि 2 by 5 m r square is equal to हो जाएगा m k square m से m cancel k square बराबर आ गया 2 by 5 r square यानि एकर m k की बेलो निकालें तो हो जाएगा under root 2 by 5 r हमको r पता है क्या बोल रहा है radius is half meter यानि कि 1 upon 2 meter तो क्या हो जाएगा ये 0.5 into root 2 upon 5 ये हो जाएगा इसका क्या बोलते हैं radius of gyration k is equal to क्या हो जाएगा 0.5 into under root 2 upon 5 अब आप इसकी बेलो निकालेंगे जो आएगा वही आपका answer हो जाएगा ठेक है आई होब आपको question number 3 समझ में आ गया होगा चलिए बागे बढ़ते हैं question number 4 की तरफ चलते हैं question number 4 भी numerical है चलिए समझ लेते हैं question क्या है a disk released from rest at top and inclined plane what will the acceleration of disk when the angle of inclined plane is 30 degree क्या बोल रहा है a disk released from rest at top of an inclined plane inclined plane हमने आपको बताया था कि यह होता है inclined plane जो कि समतल से कुछ जुका हुआ हूँ और बोल रहा है angle of inclined plane is 30 degree यानि यह 30 degree से जुका हुआ है एक डिस्क यहां से release की जाती है और डिस्क का रेडियस कितना है रेडियस तो हमको डिस्क कर दिया नहीं है और रेडियस रेडियस का हमसे कोई मतलब भी नहीं यहां पर ठीक है तो बोल रहा है what will the acceleration of disc यानि कि हमको डिस्क का acceleration पता करना है तो हमने आपको rolling motion में बताया था कि जब कोई body कोई body किसी inclined plane से motion करते हुए नीचे आती है तो उसके acceleration का formula होता है 2g sin theta upon 1 plus k square upon r square यह होता है 2g नहीं भी जी होता है g sin theta upon 1 plus k square upon r square यह formula होता है acceleration का जब कोई body rolling करते हुए किसी inclined plane से नीचे की तरफ आ रही होती है ठीक है चलिए formula पे हम value रख देते हैं तो a is equal to क्या हो जाएगा g की value कुछ भी मान सकते हैं चाहे 10 रखो चाहे 9.8 रखो तो हम 10 रख देते हैं आसान होगा sin theta क्या है sin theta मतलब कि sin 30 होगा sin 30 और इसकी value 1 upon 2 होती है upon 1 plus k square upon r square देखिए k square upon r square कैसे होता जाएगा हमने आपको पढ़ाते समय बता दिया था कैसे निकाला जाएगा जो नॉर्मल मॉमेंट of inertia होता है उसको हम i is equal to m k square से मानते हैं और किसी डिस्क का मॉमेंट of inertia होता है m r square upon 2 ठीक है अब इस दोनों equation का compare करके हम compression करके k square upon r square की value निकाल सकते हैं क्या आएगा m से m cancer हो जाएगा यानि k square upon r square is equal to क्या आजाएगा one upon two आजाएगा k square upon r square की value अब यहाँ पर हम one upon two रख देंगे तो a is equal to क्या हो जाएगा यह 25 होगा यानि five upon one plus इसकी value one upon two two आई है ठीक है अब आप इसको solve करेंगे आ जाएगा फाइव अपान टू अन्जा टू वन त्री बाइटू त्री बाइटू उपर चला लएगा यानि यह टेन हो जाएगा तो टेन बाइट्री आएगा आप solve करेंगे ठीक है question number four भी आपका हो गया अब चलिए आगे बढ़ते हैं question number five की तरफ question number five भी एक objective question question क्या है the moment of inertia आफा body depends upon देखिए किसी चीज़ का जो moment of inertia होता है आई इसका formula mk square होता है यह क्या है radius of duration radius of duration पहले question में हमने आपको बताया था कि यह access of rotation पर depend करती है यानि कि moment of inertia moment of inertia किसी body के mass पर और उसके access of rotation पर depend करेगी तो यानि आपको option number D जो लिखा गया है यह आपका right answer हो जाएगा ठीक है मास पर और access of rotation पर moment of inertia depend करेगी ठीक है अब आई यहोप आपको rotational dynamics कि जितने हमने आपको question बताए आपको सारे के सारे यानि पांचों question समझ में आ गए होंगी चलिए अब आगे बढ़ते हैं question number six की तरफ चलते हैं जो कि आपको next 5 question elasticity पर मिलने वाले हैं देखिए elasticity का पहला question है बहुत important question है question क्या है the correct relation but mean y k and sigma is देखिए y यहाँ पर young's modulus है k bulk modulus है and sigma क्या है poison ratio है तो इसमें correct relation क्या होता है यह हमको find करना है ठीक है देखिए यहाँ पर हमने आपको relation बताया था young's modulus मतलब तीनों elastic constants में वो हमने आपको बताया था क्या y is equal to 3k 1-2 sigma यह हमने आपको relation बताया था तीनों constant में elastic constants में यहाँ पर देखिए आपको young's modulus मिला bulk modulus मिला और poison ratio मिला ठीक है अब देखिए यही इसी में इसी तीनों में relation आपको यहाँ पर दिया गया है तो हम k बराबर अगर यहाँ निगालें तो क्या होगा वाई अपान त्री ठीक है 1-2 sigma क्या हुआ वाई अपान वाई अपान 3 1-2 sigma आपसे नमबर ए में आपको यह पूरा का पूरा आपको देखने को मिल रहा है यानि क्या हो जाएगा के उकल टूबाइपान 3 1-2 ठीक है अगले को तरफ बढ़ते हैं द के रिलेशन लिखा हुआ है नाइन अपान वाइज उकल टू थ्री एन प्लस वन अपान के ठीक है अगर आपको यंग्स माडूलस बलकू माडूलस और क्या बोलते हैं माडूलस आफ रिजिटेटी इसमें अगर रिलेशन फूंचे तो आप यह रवाड़ा रिलेशन वो होता है सिगमा इस इक्वल टू थिरी के वन माडूलस टू इटा अपान सिक्स के प्लस टू इटा यह किसमे रिलेशन है यह माडूलस आफ रिजिटेटी इसके साथ पॉईजन रिजिटेटी इसके साथ बलक माडूलस इसमें यह रिलेशन होता है आई होप आपको यह त इटा 1 प्लस सिग्मा देखे आपको यहां पर 3 4 मिले और यह बहुत इंपौरटनलेशन हैं यह रिलीसन आपके कैलकुलेशन शंतक को बढ़ाते एं अगर आपको नहीं आती है तो आप यह रिएशन तीनों निकालेंगे तो आपके कैलकुलेशन स्ट्रॉंग होती जाएगी ति यहां पर है यहां पर वो है यहां ए यहां सब्सक्राइब कर यह यहां पर यह यहां पर फिर देखेंगे और कोई कोश्टन अगर कुंसर जाता है अगर चारों रिलेशन आता है तो आप डारेक्ट निकाल सकते हैं को संका आंसर ठीक है चलिए अब इसी के साथ अगले कोश्टन की तरह बढ़ते हैं अगला कोश्टन कोश्टन नमबर टू क्या है दा वैल्यू आफ यंग्स माडूलस वा यानि कि जो यंग्स माडूलस है वह सीरिंग माडूलस का 2.4 टाइमस है यानि इसका 2.4 गुना है ठीक है यंग्स माडूलस तो क्या बोल रहा है देन दा पॉजन रेशियो इज देखिए अभी जस्ट पीछे हमने आपको एक रिलेशन बताया था क्या वाइज इक्वल टू 2 इटा 1 प्लस सिग्मा देखिए तूरंत के तूरंत हमने भी आपको बता ही रहे थे कि आपको इस पर क्वेश्टन मिल सकते हैं दूसरा क्वेश्टन आपको इसी पर मिल गया ठीक है यह रिडेशन होता है यंग्स माडूलस और माडूलस आप यहां पर वाइक वैलू रखे इटा दिवाल जोडने वाला नहीं भी यह माडूल साफ रिडेटी है ठीक है देखिए यहां पर इटा से इटा कैंसिल ठीक है यानि वन प्लस सिग्मा इस उकल तू क्या आ गया तू पॉइंट फोर अपांट टू यह इधर जाकर दिवाइड हो जाएगा अब इसको हम पॉइंट टू अपां टू अपांट टिन कर देंगे त्रीक है यानि वन अपांट फाइब आज आएगा क्या वन अपां फाइब आज आएगा अब आप आप संद में ब्लाइज यहां पर तो आपसं में मिली नहीं रहा लेकिन फिर भी आप को सौल करेंगे हो सकता है कहीं तरीका यहीं लगेगा तरीका बिल्कुस तरीके में कोई गलती नहीं है तरीका यहीं लगेगा अगर आपका आजाता है तो ठीक है हो सकता है हमसे भी कहीं गलती हो गई हो चलिए लगले कोईस्टन के तरफ बढ़ते हैं कुस्टन न्बर तरीका है थ्री बोल रहा है कि टील वायर आफ वन अमयम रेडिएच इज ऑगई ऑगई ऑगा मतलब यह बेंग कर गया एक सर्कूलर आपके फाम में और आर्ओ आफ राइडिएश पचाशीं मित मैंचांसस सेमत्मिर ज्सक्राइश के सर्कुलर आर्ग में यह बेंड हो गया कैलकुलेट दा बेंडिंग मॉमेंट आफ दा मैक्सिमम इस्ट्रेस गिबन वाइज को इतना देखिए हमको यहाँ पर बोल गया पहले कोश्चन का मतलब समझगे यह हमारे पास कोई बीम है क्या है यह बीम है चुक्ति बोल रहा है क्या स्टील वह एक यम्यम रेडियस मतलब की वायर बोल रहा है यानि वायर क्या होता है यह सर्कूलर बीम होता है यह बोल रहा है कि यह बेंड कर गया क्या कर गया बेंड कर गया कुछ इस तरीके से यह बें bend कर गया तो हम stepune क्या रहा है कि bend करने के बाद इसका bending moment बताएगी bending moment और maximum stress बताएगे तो हम आपको ब्रके मोन बता देते हैं आप maximum stress निकालेंगे हम फार फार्मूला बतालेंगे डेखिए band in a कजょ फार्मूला होता है कि सी बेंडिंग मुामेंट का फर्मूला अगर आप पढ़ें होंगे तो आपको पता होगा या फिर हमारे लेकटर देखें होंगे तो आपको हमने बताया था कि बेंडिंग deiशंग ऑू होता है य वाई इसको हम किसी छीजे भी दिखा सकते हैं क्या उसकोता है विडिक क्यूब पान तो अब दो फार्मूले कैसे होंगे देखिए अगर आपको जो बेंडिंग में दिया गया है अगर यह स्टर्कुलर है तो आप आई की जगहां पर यह रख देंगे अगर रेक्टेंगुलर है तो आप यह दींगी देंगी जूकिंगि बोलरा है वायर है तो यह दो सर्कूलर ही होगा रेक्टेंगुलर तो होगा नहीं तो हम यहां पर आई की जगहां पर यह रख देंगे भर यानि banding moment क्या हो जाएगा वाई आई की जगहां पर पाई आर की पावर फोर बाई फोर रख देते हैं और नीचे आर हो जाएगा यह हो गया बेंडिंग मॉमेंट चलिए यह बैलू रख देते हैं जो जो बैलू हमको दी गई है बैलू क्या दी गई है देखिए वायर आफ एक मिलिमीटर रेडियस यान जोनीं इसमाल र की बैलू हमको एक यम ओंन दी गई है चुकि यह भी 70 मीटर में तो इसको यह 0.1 स्टी मीटर हो जाएगा इसके लामा वाई की बैलू आपको यहां पर दी गई है दो गोड़े दस किखाते 12 दाइन 30 स्टी मीटर स्कॉयर इसके लामा अगर आपको inception मेटर दी गई है किया अविख सकते हैं ये वैलु आपको दी गई है पचास सेंटी मीटर ठीक है हमने इतनी चीज्ज़ें यहां पर निकाल額 अब इसी फार्मूले हम यह सारी बैलु रख देंगे तो हमारा क्या जाएगा इसी फार्मूले में हमें ये बैलु रख स्क्वार की मतलब सारी वैलूएं रख देंगे तो आपका आंसर आजाएगा अब आप लोग इसको सौल करेंगे हलाकि हम इसको यहां पर लिख देते हैं आराम से बेंडिंग मॉमेंट bending moment is equal to हो जाएगा y की value दो गुड़े 10 की हाते 12 और फिर पाई की value 3.14 फिर r की power 4 की value क्या हो जाएगी 0.1 की power 4 upon r capital r की value 50 cm into 4 अब आप इसको solve करेंगे जो आपका answer आएगा वो आपका answer हो जाएगा और यह एकदम right answer होगा तरीका यही करेंगे तो आपके सामने answer आजाएगा अगर आपका answer हम आपको अगर बताना चाहें तो आपका answer हम बता देते हैं कि answer क्या आएगा इसका जो answer आएगा वो आएगा 3.14 into 10 to power 6 यह इसका answer आएगा इतना डाइन 70 मीटर इसका unit होता है डाइन 70 यह इसका answer आएगा आप लोग solve करेंगे answer यही आएगा ठीक है अब अगली चीज़ जो है इसमें पूचा गया है आपको क्लास जरूर देख लिए बिना उसके आपको यह सारी चीज़े समझ में नहीं आएंगी अब यह जड़ क्या है देखिए अब यह जड़ क्या है यह बात आती है तो देखिए यह कोई बीम है ठीक है यह कोई बीम है हमारे सामने तो देखिए यहां पर जो neutral surface होता है ह हमने आपको बताया था कि neutral surface में किसी भी प्रकार का stress नहीं होता है इस्ट्रेस या फिर इसमें होता है और फिर इसमें इसके उपरी वाले हिस्टे में होगा और इसके निचली वाले हिस्टे में होगा चुकि maximum stress मुश्च रहा है और maximum stress यह तो इस पर होगा या तो इस पर आपर ही परोगा या फर एकदम नीचली पर्द पर होगा ठीक है यह जो होता है यह जो होता है कि आप या फिर नीचे स्ट्रेश होता है है तो Packers स्ट्रेस्स थे तो मैक्सिमम स्ट्रेस्ट की वेलू क्या हो जाएगी आर ho जाएगी जया है यहां पर क्या हो जाएगी व्य और अपन अर अब इसमें आप वाई की वेलू क्येपिटर नगर मुट करेंगे तो आपके सामने आंसर आ जाएगा ठीक है तो आई होप आपको यह सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी चलिए अगले कोश्चिन की तरफ बढ़ते हैं कि अगला कोश्चिन जो है वो क्या है अकेंटि लीवर आफ लेंथ 0.5 मीटर है जाट डिप्रेशन आफ 15 यमियम का मतलब हुआ 15 मिली मीटर ठीक है यहां पर मीटर में दिए गया है यहां पर मिली मीटर में दिए गया है तो पहले तो हम एक काम यह करते हैं कि इन सारी चीज़ उसको भी हम मीटर में कर लेंगे अभी ठीक है कि क्या भोला है कि आकिंटि लीवर लेंथ 15-05 मीटर एक कैंटि लीवर क्या होता है पहले तो यह समझेये अगर हम एक बीम को एक शिरी को फिक्स करके एक सीनिचे कुछ भार लटका दें तो यह कुछ इस तरीके से क्या कर तरह रहा है इसको बोलते हैं कैंटिलीवर क्या बोलते हैं कैंटिलीवर और इसकी लेंद्ध हम को दे रखा है क्या 0.5.0 देज फिरी इंड यहाँ पर बोल रहा है कि डिप्रेशन कितना है फंद्रा मिल मीटर यांदफ फ 밟र होता है यह पर फिरीइंड हो तो डिपार होता है वह calculate the depression at the distance of 0.00 0.3 meter from the fixed end from the fixed end क्या बोल रहा है कि इसके 0.3 meter fixed endam far as to go ne quicker नििकालना है शोक्षिबिधर यहां पर अलग है हाँ इन जालग है आपर अलग है यहां पर अलग है सबसे ज्यादा यहां पर है ठीक है तो हम को इस 0.30 पींटर आगेघर निकालना है पैसे देखिए आपको maximum डपरेंसिए रफारीव क्या होता है आपको इह पता चाहिए नीभरेशन का फार्मूला क्या होता है तो चेसे मॉड़या होता है कि इसकार वा संटनख मानसा हें और यह डिपरेशन है यह क्या है डिपरेशन का फार्मूला होता है आप मैक्स दूरी पर डिपरेशन जो होता है उसका फार्मूला यह होता है WOMANCFreeix के लिए इस X की वाइलउ क्या हो जाएगी Ron could डिप्रेशन देख रहे हैंक लिए याशka वेले से तिखा जेते हैं और इसका य वाइड़मिलॉब क्या हो जाएगी यल हो जाएगी तो वह क्यों से य्वी सिख्ष हुगं ठीक है अब एकर हमो सब्वाइर करेंगे तो हमारा आ जाएगा पर डबलू एलैल क्यूब यह अपान धूरीła याई ठीक है यह आ जाएगा अगर हम हुगने धेक है तो अब आगे क्या करेंगे सूपक्लेशन निकालना है यहां से 0.3 मीटर आगे और maximum depression हमको यह दिया गया है इसकी वेलू पता है length यानि यलकी वेलू पता है यंग समाडूलर्स की वेलू हमको यंग समाडूलर्स की वेलू नहीं पता है तो हम करते के हैं यहां पर एक चालांकी लगाते हैं अब इसमें अगर आप इसकी वेलू निकाल के यं यहां पर है यहां पर है तो यह जाएंगे यानि ऑन अपफान क्या बचेगा वन अपान माल को बटने थी या फिर हम इसको ऊपर ले जाए सकते हैं यह ऌनदर क्या बचेगा एल-अक्स-क्यूइबर 26 यह बचेगा अब क्या करेंगे थो आब हमको वाई निकालना है X की value 3 दी गई है कितना 3 दिया गया है X की value 0.3 मीटर बोल रहा है तो हम यहां पर सारी value रखकर इसका Y का मान निकालेंगे Y is equal to क्या हो जाएगा 3 delta upon L cube 3 delta upon L cube L x square upon 2 minus x cube upon 6 ठीक है इतनी चीच समझ में आई अब आप करेंगे क्या वाई की value बोल रहा है कि जीरो पॉइंट इस फिक्स पॉइंट से 0.3 मीटर आगे डिप्रेशन निकाली तो हम यह सी रख देंगे इस फार्मूले में तो फिक्स इन से 0.3 मीटर आगे डिप्रेशन वाई पता चल जाएगा तो इसी में हमको डेल्टा की ऑफ पर फेकटली ईलास्टिक एक पर फेकटली एलास्टिक थेक्स हम ने आप को बताया था कि क्या होता है जिसको और हम एक वार इसको एक एक बारटिने possible थे आप फिर से अपनी वास्तुईक आकृति में आजाए उसको हम भोलता है और पूरी की पूरी तरीके से उसी प्रकार से आ जाए उसको हम परेफेक्टली लास्टिक बोलते हैं अब परेफेक्टली लास्टिक का एक्जामपल कौन है इसमें से आप लोग बताएंगे आपसन है वैक्स दूसरा फास्फर ब्रांच तिसरा पैराफिंस और चवथा है चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए जैंड़ करें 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 करें